हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को।
पहली बड़ी खबर की बात को तो झारखंड में स्वच्छ विद्यालय स्वस्थ बच्चे अभियान शुरू। राज्य के पैंतीस हजार विद्यालयों में प्रारंभ की गई योजना। सीएम hemant soren ने दिखाई हरी झंडी। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren तथा शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने गुरुवार को विधानसभा परिसर से स्वच्छ विद्यालय स्वस्थ बच्चे अभियान 2022 का शुभारंभ किया। अभियान के प्रचार वाहन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। यह अभियान राज्य के पैंतीस हजार विद्यालयों में 30 मार्च तक चलाया जाएगा। अभियान के तहत प्रचार वाहनों के माध्यम से विद्यालयों में आधारभूत सुविधाओं एवं साफ सफाई को लेकर आवश्यक तकनीकी सहयोग प्रदान किया जाएगा। कोरोना के कारण लगभग दो वर्ष बंद रहे विद्यालयों को खोला गया है। कोरोना से सुरक्षा के मापदंडों को अपनाते हुए राज्य के सभी विद्यालयों को सात मार्च से पूरी तरह संचालित किया जा रहा है। ऐसे में विद्यालयों की आधारभूत सुविधाओं को फिर से दुरुस्त करने तथा शिक्षकों एवं बच्चों को स्वच्छता एवं साफ सफाई पर विशेष प्रशिक्षण की आवश्यकता महसूस की जा रही है। इसे लेकर विद्यालय स्तर पर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग एवं यूनिसेफ के संयुक्त प्रयास से स्वच्छ विद्यालय स्वस्थ बच्चे अभियान 2022 का शुभारंभ किया गया। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड के चर्चित हजारीबाग बड़कागांव गोलीकांड का आया फैसला। पूर्व मंत्री योगेंद्र साव और पूर्व विधायक निर्मला देवी को अधिकतम 10 वर्ष की सजा। हजारीबाग जिले के बहुचर्चित बड़कागांव गोलीकांड मामले में गुरुवार को रांची व्यवहार न्यायालय ने अपना फैसला सुना दिया। सजा के बिंदुओं पर लंबी सुनवाई के बाद इस मामले में पूर्व मंत्री योगेंद्र साव व उनकी पत्नी व पूर्व विधायक निर्मला देवी की अधिकतम 10 वर्ष की सजा सुनाई गई है। अलग अलग धाराओं में अलग अलग सजा सुनाई गई है। जुर्माना भी लगाया गया है। पूर्व मंत्री की बेटी एवं बड़कागांव से कांग्रेस की वर्तमान विधायक अंबा प्रसाद ने कहा है कि वह इस फैसले के खिलाफ अपील में जाएगी। दोनों को साजिश के तहत फंसाया गया है। कंपनियों की ओर से जमीनों की लूट के खिलाफ आवाज उठाने की सजा मिली है। सुनवाई के दौरान विधायक अंबा प्रसाद ने कोर्ट से अपील की है कि उनके माता पिता को कम से कम सजा दी जाए। अगली बड़ी खबर की बात तो सेल्फी लेने के चक्कर में हादसा। झारखंड के साहिबगंज में दो किशोर गंगा के तेज बहाव में बहे, पुलिस की टीम पहुंची। झारखंड के साहिबगंज में दर्दनाक हादसा हुआ है। सेल्फी लेने के चक्कर में दो किशोर गंगा नदी के तेज बहाव में डूब गए हैं। युवकों की पहचान शिवम कुमार सत्रह वर्षीय और सत्यम कुमार सोलह वर्षीय के रूप में की गई है। घटना की जानकारी मिलने के बाद युवकों की तलाश शुरू कर दी गई है। मौके पर काफी संख्या में आसपास के गांव के लोग व पुलिस की टीम मौके पर पहुंची। यह घटना नगर थाना क्षेत्र के पुरानी साहिबगंज ओझा टोली घाट पर हुई है। बताया जा रहा है कि गुरुवार को दो किशोर गंगा के गहरे पानी में जाकर सेल्फी ले रहे थे। इसी दौरान नदी के तेज बहाव में दोनों बह गए। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड सहित देश भर के सरकारी बैंकों में 28-29 मार्च को हड़ताल, निजीकरण का विरोध, बैंकों और सार्वजनिक क्षेत्रों के उपक्रमों के निजीकरण के विरोध और अन्य मांगों के समर्थन में all India bank employees association के आह्वान पर 28 और 29 मार्च को सरकारी बैंकों में हड़ताल रहेगा। All India bank employees association के नेतृत्व में झारखंड प्रदेश बैंक एम्प्लॉइज एसोसिएशन ने भी बंद को सफल बनाने के लिए तैयारियां शुरू कर दी है। सभी बैंकों के मेन गेट पर प्रस्तावित हड़ताल के बैनर पोस्टर चिपका दिए गए हैं और मुख्य मांगों की जानकारी दी गई है।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
अगली बड़ी खबर की बात तो नहीं हुई थी रूपा तिर्की की हत्या, न्यायिक जांच आयोग की रिपोर्ट विधानसभा में पेश, शादी नहीं होने के कारण में की थी आत्महत्या। झारखंड के सर्वाधिक चर्चित मामलों में से एक साहिबगंज की महिला थानेदार रूपा तिर्की की मौत के मामले में न्यायिक आयोग ने गुरुवार को अपनी रिपोर्ट पेश कर दी। झारखंड विधानसभा के पटल पर रखी गई इस रिपोर्ट में कहा गया है कि रूपा तिर्की की हत्या में कोई साक्ष्य नहीं मिले हैं। झारखंड हाईकोर्ट के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश वीके गुप्ता की अध्यक्षता में एक सदस्यीय न्यायिक जांच आयोग की रिपोर्ट में कहा गया है कि महिला थानेदार ने तनाव में आत्महत्या की। न्यायिक जांच रिपोर्ट में कहा गया है कि रूपा तिर्की का अपने बैचमेट शिव कुमार किनोजिया उर्फ शिवा के साथ प्रेम संबंध था, लेकिन दोनों के ही परिवार अलग-अलग जाति के होने के कारण शादी के लिए तैयार नहीं थे। इसे लेकर रूपा तिर्की और शिव कुमार किनोजिया में विवाद होता था। न्यायिक जांच रिपोर्ट में जिक्र है कि प्रेम संबंधों के कारण ही रूपा तिर्की काफी तनाव में रहती थी। शिवा से शादी नहीं कर पाने की वजह से वह मानसिक तौर पर परेशान थी, इस कारण उन्होंने आत्महत्या की। अगली बड़ी खबर की बात तो साहिबगंज में 200 केजी विस्फोटक बरामद, झोपड़ी में छिपाकर रखा गया था बर्बादी का सामान, अवैध पत्थर खनन में इस्तेमाल का शक। झारखंड के साहिबगंज में बड़े पैमाने पर विस्फोटक बरामद किया गया है। मिर्जा चौकी थाना पुलिस ने लगभग 200 केजी अवैध विस्फोटक जब्त किया है। थाना प्रभारी अशोक प्रसाद ने बताया है कि बुधवार को गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी की गई। गीलामारी पहाड़ में स्थित एक झोपड़ी घर से यह विस्फोटक छिपाकर रखा गया था। तलाशी के दौरान पुलिस ने बर्बादी का सामान खोज निकाला। बताया गया है कि इस मामले में एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस पूछताछ कर विस्फोटक के असली मालिक का पता लगाने की कोशिश कर सकती है। बताया जा रहा है कि जब्त किए गए विस्फोटक से पूरे इलाके को बर्बाद किया जा सकता था। पुलिस को शक है कि अवैध पत्थर खनन में इस्तेमाल के लिए विस्फोटक मंगाए गए थे। अगली बड़ी खबर की बात तो सीएम हेमंत सोरेन ने कैंसर पीड़ित बच्ची के इलाज पर लिया संज्ञान। रांची के अपोलो हॉस्पिटल में हुई भर्ती। मुंह के कैंसर से पीड़ित तीन वर्षीय खूंटी की बेटी के समुचित इलाज को लेकर सीएम हेमंत सोरेन गंभीर दिखे। पीड़ित बेटी के पिता दिवाकर गोप की गुहार लगाने और खूंटी के झामुमो जिला अध्यक्ष जुबैर अहमद द्वारा ट्वीट पर सीएम श्री सोरेन को टैग कर बच्ची की सहायता करने की अपील पर सीएम ने इसे गंभीरता से लिया। सीएम श्री सोरेन ने खूंटी डीसी को तत्काल इस बच्ची के इलाज की समुचित व्यवस्था कर सूचित करने का निर्देश दिया। सीएम के निर्देश पर पीड़ित बच्ची को रांची के अपोलो हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। अगली बड़ी खबर की बात तो एटीएस की टीम ने हथियारों का जखीरा किया बरामद। झारखंड के कई गिरोह को किया जाना था सप्लाई।
झारखंड एटीएस की टीम ने एक बड़ी कामयाबी हासिल करते हुए झारखंड, बिहार और उत्तर प्रदेश तक सक्रिय एक बड़े हथियार नेटवर्क को ध्वस्त कर दिया है। हथियार तस्करी के नेटवर्क में शामिल चार अपराधियों को एटीएस ने गिरफ्तार तो किया ही है, साथ ही झारखंड आने वाले हथियारों का एक बड़ा कंसाइनमेंट भी पकड़ा है। झारखंड एटीएस की टीम ने बिहार के गया जिले में छापेमारी कर 35 उम्दा किस्म के देसी पिस्टल बरामद किए हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो मुख्यमंत्री से मिला केंद्रीय सरना समिति का प्रतिनिधि मंडल। मुख्यमंत्री hemant soren ने केंद्रीय सरना समिति एवं केंद्रीय स्थल सिरमटोली रांची का प्रतिनिधि मंडल ने गुरुवार को मुलाकात की। मुख्यमंत्री से प्रतिनिधि मंडल ने सरहुल पर्व में निकलने वाले शोभा यात्रा के दौरान सरकार के स्तर पर मूलभूत सुविधा उपलब्ध कराने का आग्रह किया। मुख्यमंत्री ने कहा है कि लोगों की धार्मिक भावनाओं के अनुरूप सरकार कार्य करेगी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो अब विधानसभा में नहीं होगा मुख्यमंत्री प्रश्नकाल। झारखंड विधानसभा में गुरुवार को नियम समिति की रिपोर्ट ध्वनिमत से पारित हुआ। विधायक दीपक बिरुवा ने समिति की रिपोर्ट को सभा पटल पर रखा। रिपोर्ट में झारखंड विधानसभा की कार्य संचालन नियमावली से धारा बावन को विलोपित करने की अनुशंसा की गई थी। धारा बावन में मुख्यमंत्री प्रश्नकाल का प्रावधान था। इस रिपोर्ट के पारित होने के बाद अब झारखंड विधानसभा में मुख्यमंत्री प्रश्नकाल नहीं होगा। इसके अलावा नियमावली में शून्यकाल की संख्या पंद्रह से बढ़ाकर पच्चीस लेने का प्रावधान किया गया है। प्रश्नकाल को लेकर भी नियमावली में संशोधन किया गया है। अब चौदह दिन पहले प्रश्न डालने की व्यवस्था को समाप्त कर दिया। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने नहीं दी इंटर की परीक्षा, कहा अधूरी है तैयारी। झारखंड में बोर्ड की परीक्षाएं शुरू हो गई है। इस बार लोगों की नजर एक खास छात्र पर थी, वे हैं झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो। इस बार जगरनाथ महतो भी इंटर की परीक्षा देने वाले थे। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो इस बार भी इंटर का एग्जाम नहीं दे रहे हैं। उन्होंने अपने ही विधानसभा क्षेत्र के नावाडीह इंटर कॉलेज में इंटरमीडिएट आर्ट्स में एडमिशन लिया था, लेकिन इसके एक महीने के बाद ही गंभीर रूप से कोरोना संक्रमित हो गए थे, जिसके कारण पिछली बार वे एग्जाम का फॉर्म भरने के बाद भी परीक्षा नहीं दे पाए थे। इस बार भी वह पूरी तरह से स्वस्थ नहीं है, जिसके कारण उन्होंने परीक्षा की तैयारी नहीं की है। यही वजह है कि उन्होंने इस बार भी इंटर की परीक्षा से दूरी बना ली। झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो भले ही खुद इंटर की परीक्षा में शामिल नहीं हुए, लेकिन उन्होंने परीक्षा में शामिल होने वाले इंटर और मैट्रिक के विद्यार्थियों को शुभकामनाएं दी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में पड़ने वाली है भीषण गर्मी, जानिए अगले चार दिनों तक कितना रहेगा तापमान। झारखंड में मौसम का तापमान लगातार बढ़ रहा है, जिससे लोग परेशान हैं। आलम यह है कि कई जगहों पर अभी से ही तापमान 40 डिग्री के पार चली गई है। रांची के मौसम विभाग की माने तो शहरी क्षेत्र में ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में पेड़ पौधे अधिक होने की वजह से तापमान संतुलित है। मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक आज से अगले दो दिनों तक मौसम शुष्क रहेगा और आसमान साफ रहेगा, लेकिन न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना नहीं है। रांची के मौसम केंद्र की रिपोर्ट की माने तो कंक्रीट का जाल बिछने के कारण तापमान में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। वहीं पूर्वैया और पछुआ हवा के मिलन से भी मौसम का मिजाज बदलता नजर आ रहा है। पिछले 24 घंटे में राज्य में सबसे अधिक तापमान गोड्डा में 40.3 डिग्री सेल्सियस और सबसे कम तापमान गढ़वा का सत्रह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। अगली बड़ी खबर की बात तो गुमला के बिसुनपुर में दो माओवादी समर्थक गिरफ्तार, रविंद्र गंझू के लिए करते थे काम, पुलिस ने स्पेशल टीम बनाकर पकड़ा। गुमला पुलिस ने भाकपा माओवादी के दो समर्थक कुमारी निवासी जिरलाल उरांव एवं उपेंद्र उरांव को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। इस संबंध में गुरुवार को एसडीपीओ मनीष चंद्र लाल ने बताया कि बिसुनपुर पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि नक्सल प्रभावित कुमारी गांव में माओवादी के रीजनल कमांडर रविंद्र गंझू के चार समर्थक मौजूद हैं। यह लोग संगठन का पोस्टर लगाकर इलाके में दहशत फैलाने की फिराक में हैं। सूचना के बाद बिशुनपुर थाना प्रभारी सदानंद सिंह ने गुमला एसपी को जानकारी दी गई। एसपी के निर्देश पर एसआई विवेक कुमार पांडे, सचिन रोशन, संतोष कुमार के साथ टीम का गठन कर पुलिस छापेमारी के लिए कुमारी गांव पहुंची। अगली बड़ी खबर की बात तो श्रावणी मेला की तैयारी में जुटा देवघर जिला प्रशासन, करीब साढ़े अड़सठ करोड़ के आवंटन का भेजा प्रस्ताव। कोविड महामारी के दौरान पिछले दो साल से श्रावणी मेला नहीं लगा। इस बार कोरोना से राहत है, सब कुछ सामान्य हो रहा है, इसलिए 2022 में श्रावणी मेला की तैयारी में अभी से देवघर जिला प्रशासन जुट गया है। श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए मेला से जुड़े विभिन्न विभागों ने राज्य सरकार से तकरीबन अड़सठ दशमलव तीन छह करोड़ आवंटन मांगा है। विभागों ने आवंटन से क्या-क्या काम होंगे, इस मद में उक्त राशि की व्यवस्था है, इसका भी प्रस्ताव सरकार को भेज दिया है। अगली बड़ी खबर की बात करूं, मुख्यमंत्री ने जनता और सरकार के बीच विश्वास की डोर को कमजोर कर दिया। आजसू पार्टी आजसू पार्टी के केंद्रीय प्रवक्ता देवशरण भगत ने कहा है कि झारखंड के आदिवासी मूलवासियों को ठगने का काम हेमंत सरकार ने किया है। खतियान आधारित नियोजन नीति को लेकर मुख्यमंत्री द्वारा दिया गया बयान आश्चर्यजनक है। उन्होंने अपने सभी सार्वजनिक सभाओं और चुनावी मंच पर खतियान आधारित स्थानीय एवं नियोजन नीति लागू करने की बात कही थी। जब संवैधानिक शपथ लेने वाले नेता और राज्य के मुखिया अपने बयानों को इस तरह से बदलते हैं और विधानसभा के पटल पर झूठ बोलते हैं तो इससे जनता और सरकार के बीच विश्वास की डोर कमजोर पड़ जाती है। बुधवार को विधानसभा में मुख्यमंत्री ने यह साबित कर दिया है कि सरकार की दिशा और दृष्टि दोनों गलत है। पार्टी की ओर से आयोजित प्रेस वार्ता में देवशरण भगत ने यह बातें कही। अगली बड़ी खबर की बात तो बड़कागांव गोलीकांड की जांच जज से कराए, मुझे न्याय दिलाए, धरने पर बैठ गई कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद। हजारीबाग जिले के बड़कागांव गोलीकांड में पूर्व मंत्री योगेंद्र साव और पूर्व विधायक निर्मला देवी के दोषी करार दिए जाने के दूसरे दिन झारखंड विधानसभा में बड़कागांव के विधायक अंबा प्रसाद ने मांग उठाई कि इस प्रकरण की न्यायाधीश से जांच कराई जाए। उन्होंने रुंधे गले से सदन से न्याय की गुहार लगाई और कहा है कि पुलिस ने जानबूझकर गांवों को डरा धमकाकर केस को फ्रेम किया है और पूर्व विधायक निर्मला देवी को फंसाया। क्या घटना के दिन धरने पर बैठी विधायक निर्मला देवी हाथ में बंदूक लेकर धरना दे रही थी। विधायक अंबा प्रसाद ने सदन से आग्रह किया है कि बड़कागांव गोलीकांड की न्यायिक जांच कराई जाए। उनकी मां पूर्व विधायक निर्मला देवी जनप्रतिनिधि होने के नाते जनता की आवाज बनकर धरना पर बैठी थी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड हाईकोर्ट में सीमित परीक्षा रिजल्ट मामले की सुनवाई टली। झारखंड हाईकोर्ट में गुरुवार को डिप्टी कलेक्टर लिमिटेड परीक्षा के लिए बनी नई नियमावली को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई टाल दी गई। मामले में इसके लिए अगली तारीख 20 अप्रैल तय की गई है। प्रार्थी चंदन कुमार की ओर से हाईकोर्ट में नई नियमावली को चुनौती दी गई थी, जिसकी अधिवक्ता विकास कुमार हैं। पिछली सुनवाई में जेपीएससी ने सुनवाई पूरी नहीं होने तक परीक्षा परिणाम जारी नहीं करने की जानकारी कोर्ट को दी थी। ऐसे में 20 अप्रैल तक लिमिटेड परीक्षा का रिजल्ट जारी नहीं किया जाएगा। अगली बड़ी खबर की बात तो पुलिस के हत्थे चढ़ा माओवादी संगठन का सेक्शन कमांडर मुर्गी बोदरा बरामद हुए ये सामान। पश्चिमी सिंहभूम जिला पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर सरायकेला थाना क्षेत्र से भाकपा माओवादी संगठन का नक्सली पुलिस के हत्थे चढ़ा। उसके पास से पुलिस ने पिस्टल, जिंदा कारतूस और टैब भी बरामद किया है। एसपी कपिल चौधरी ने अपने कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंसिंग कर जानकारी दी है। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड के अल्पसंख्यक विद्यालयों में जल्द होगी शिक्षकों की नियुक्ति, जाने कितने पद हैं रिक्त। राज्य के गैर सरकारी सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक सहित प्रारंभिक विद्यालयों में छह साल बाद शिक्षकों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। इस संबंध में प्राथमिक शिक्षा निदेशक किरण कुमार पासी ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को पत्र भेज दिया है। वर्ष 2016 में यह कहते हुए नियुक्ति प्रक्रिया पर रोक लगाई गई थी कि अल्पसंख्यक विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया में बदलाव किया जाएगा। इसके बाद वर्ष 2018 में फिर पत्र जारी कर कहा गया कि 31 मार्च 2019 तक नियमावली बना ली जाएगी, तब तक नई नियुक्ति नहीं करें। हालांकि 31 मार्च को भी नियमावली नहीं बनी। अब ऐसे में प्राथमिक शिक्षा निदेशक द्वारा यह कहते हुए पत्र जारी किया गया है कि वर्ष 2018 में जारी पत्र 31 मार्च 2019 तक ही प्रभावी था। इस कारण अब विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति पर कोई रोक नहीं है। राज्य के आठ सौ सैंतालीस अल्पसंख्यक विद्यालयों में शिक्षकों के 1900 पद रिक्त हैं। शिक्षकों के पद रिक्त होने से पठन पाठन प्रभावित हो रहा है। अब सरकार द्वारा रोक हटाए जाने के बाद विद्यालयों में फिर से शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होगी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो मुख्यमंत्री से मिले जर्मनी के राजदूत वाल्डर जे लीडनर। मुख्यमंत्री hemant soren से जर्मनी के राजदूत वाल्डर जे लीडनर ने गुरुवार को मुलाकात की। मुख्यमंत्री से यह उनकी शिष्टाचार भेंट थी। जानकारी के अनुसार जर्मनी के राजदूत वाल्डर जे लीडनर ने कल रांची स्थित Jharkhand state cricket association international cricket stadium का दौरा किया। उन्होंने स्टेडियम के अंदर मौजूद सुविधाओं का जायजा लिया। अधिकारियों ने उन्हें स्टेडियम के बारे में विस्तार से जानकारी देते हुए बताया कि यह सोलर पैनल से चलने वाला पहला स्टेडियम है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो दुमका में अवैध बोल्डर व गिट्टी लदे वाहन जब्त, वाहनों में ट्रक वाहवा। जिले के शिकारीपाड़ा अंतर्गत मकड़ा पहाड़ी में धड़ल्ले से चल रहे अवैध पत्थर खदानों में छापेमारी अभियान चलाकर बिना चालक और खलासी के बोल्डर लदे दो वाहनों को जब्त किया। इसके अलावा अभियान में दुमका रामपुर हाट मुख्य सड़क मार्ग पर चिरूडी के पास बिना कागजात के गिट्टी लदे एक ट्रक व एक हाईवा भी जब्त किया गया है। अभियान सीओ राजू कमल और थाना प्रभारी नवल किशोर सिंह के संयुक्त नेतृत्व में चला गया। अगली बड़ी खबर की बात तो सदन में उठा सामान्य वर्ग को भी प्रतियोगी परीक्षा में छूट देने का मुद्दा। झारखंड बजट सत्र में बीजेपी विधायक नारायण दास ने प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेने के राज्य के मान्यता प्राप्त संस्थान से मैट्रिक और इंटर से पढ़ाई का मुद्दा उठाया। नारायण दास ने कहा है कि सरकार ने प्रतियोगिता परीक्षा के लिए जो नियमावली बनाई है, उससे प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे बच्चों में काफी आक्रोश व्याप्त है। उन्होंने कहा है कि मंत्री लोग 1932 के खतियान की बात करते हैं, सरकार का जवाब कुछ और आता है। जब सरकार की नियोजन और स्थानीय नीति ही स्पष्ट नहीं है तो क्यों नहीं नियुक्ति विज्ञापन निकालना बंद कर देती है। उन्होंने कहा है कि राज्य के कई माँ बाप ऐसे हैं जो राज्य के बाहर कार्यरत हैं, ऐसे में नियुक्ति नियमावली में संशोधन करना जरूरी है। गैर आरक्षित बच्चे जो यहाँ के मूलवासी हैं, उन्हें सरकारी नौकरी से रोकना सही नहीं होगा।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।